Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है progesterone. It is also a female sex hormone. और इस वीडियो में हम लोग progesterone का एक जनरल Introduction, उनका structure, activity, relationship, mechanism of action और यूजेस को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं progestins की। progestins जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया था, सेक्स हार्मोन्स को हमने तीन पार्ट में बांटा था। एक था हमारा एंड्रोजेंस जो कि मेल्स में ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं, दूसरे थे हमारे female sex hormones जिसमें था पहला ओस्ट्रोजेंस जो कि फीमेल्स में ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, मेल में कम, और दूसरे हमारे progestins जो कि female sex hormones ही हैं, लेकिन ये जो है मेल फीमेल्स में ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं, मेल्स में ये भी कम प्रोड्यूस होते हैं। progestins जो है वो भी एक स्टेरॉइडल कंटेनिंग कंपाउंड्स होते हैं और ये प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो चीज़ें हैं फीमेल्स के अंदर उनको कंट्रोल करने में इन हार्मोन्स का बहुत बड़ा हाथ होता है। अब बात करें नेचुरल progestins, ये भी दो तरीके के हो सकते हैं, एक नेचुरल और एक सिंथेटिक, जिसमें से नेचुरल progestins जो हैं उसमें जो सबसे बड़ा जो या सबसे इंपॉर्टेंट जो क्या नाम है कैंडिडेट है वही है हमारा progesterone, और जो भी इनके डेरिवेटिव्स हैं वो भी नेचुरल progestins के अंतर्गत आते हैं। progesterone जो है वो उसको कंट्रोल करता है हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाला ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, और ये जिसको एलएच भी बोलते हैं हम शॉर्ट में, और इसकी वजह से ही जो है कॉर्पस ल्यूटियम जो है आ, हमारे ओवरीज में वहाँ से जो है ये सिक्रीट होता है, ठीक है। और ये कब सिक्रीट होता है? मेंस्ट्रुअल साइकिल के लेटर हाफ में। मेंस्ट्रुअल साइकिल करीब अट्ठाईस दिन की होती है और उसमें जो लेटर हाफ है यानी कि चौदह, जो लास्ट के चौदह दिन है उनमें से जो है कॉर्पस ल्यूटियम में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन की वजह से progesterone जो है वो सिक्रीट होता है। एंड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जब प्रेग्नेंट है वुमेन तो प्रेगनेंसी के दौरान ये प्लेसेंटा से भी जो है वो सिक्रीट होता है progesterone हमारा। progesterone या progestins जितने भी हैं ये रिस्पॉन्सिबल किस लिए हैं, इनका काम क्या है, शरीर के अंदर ये ओव्यूलेशन वगैरह को कंट्रोल करते हैं, साथ ही साथ ये प्रेगनेंसी की जितनी भी स्टेजेस हैं उनको कंट्रोल करने के लिए, और मेंस्ट्रुअल साइकिल और एम्ब्रियो एम्ब्रियोजेनेसिस यानी एम्ब्रियो के बनने को भी ये मेंटेन करते हैं या उनको बना करके रखते हैं, प्रेगनेंसी को सस्टेन करते हैं। अगर किसी व्यक्ति के सॉरी किसी महिला के अंदर अगर progesterone की मात्रा बहुत कम है तो प्रेगनेंसी का सस्टेन होना भी प्रॉब्लम में आ जाता है। मेल्स के अंदर भी ये थोड़ा सिक्रीट होते हैं जैसे थोड़ी सी मात्रा में एड्रिनल ग्लैंड से और हमारे टेस्टिस से, और ये जो सिक्रीशन हो रही है ये बहुत ही कम मात्रा में होती है। अब बात करें अगर केमिस्ट्री की तो जो progesterone है और जितने भी नेचुरल progestins हैं जनरली उनमें प्रेग्नेन डेरिवेटिव्स होते हैं, वो प्रेग्नेन वाले स्टेरॉइडल स्केलेटन के होते हैं। जैसा कि हमने स्केलेटन जब पढ़ा था स्टेरॉइडल तो उसमें हमने कहा था कि जो कार्बन इक्कीस कार्बन की इस जो हमारी स्केलेटन होती है स्टेरॉइडल, उसी को हम प्रेग्नेन बोलते हैं, इसीलिए इसका नाम जो है सॉरी इनके जितने भी कंपाउंड्स होंगे प्रोजेस्टिन वाले जनरली उसमें हमको इक्कीस कार्बन की जो चेन है वो देखने को मिलती है। चेन नहीं सॉरी स्केलेटन जो है वो स्टेरॉइडल स्केलेटन वो देखने को मिलता है। अब बात करते हैं जैसे कि ओस्ट्रोजेंस था, जब ओस्ट्रोजेंस देख रहे थे पिछले वीडियो में तो हमने बात किया था कि वहाँ पर 18 कार्बन की या स्ट्रेन जो है वो स्टेरॉइडल कंपाउंड्स थे वो 18 कार्बन जनरली वहाँ देखने को मिलते थे। प्रोजेस्टिन में कितने दिखते हैं, 21 दिखते हैं। दोनों ही फीमेल हमारे सेक्स हार्मोन्स हैं। यहाँ पर जो स्टेरॉइडल न्यूक्लियस है उसके ऊपर हमको कीटोन ग्रुप भी देखने को मिलता है, एसेटाइल ग्रुप देखने को मिलता है खास करके progesterone में, और एंगुलर मिथाइल ग्रुप्स भी दोनों देखने को मिलते हैं। आइए देख लेते हैं इसके स्ट्रक्चर को। It is progesterone structure. Progesterone के स्ट्रक्चर को अगर आप ध्यान से देखिए तो ये हमारा स्टेरॉइडल मॉइटी है जिसके ऊपर ये हो गए हमारे one two three four five six seven eight nine ten, this is eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen and this one is eighteenth. ये जो जंक्शन पर लगा हुआ है इन दोनों रिंग के, रिंग सी और रिंग डी के बीच में, और रिंग बी और बी ए के बीच में, ए एंड बी के बीच में जो लगा हुआ है वो क्या है हमारा कार्बन नंबर 19। इसके बाद जो सत्रहवें नंबर पर साइड चेन है वहाँ पे आप देख पा रहे हो बीसवां और इक्कीसवां कार्बन लगा हुआ है। ये जो बीसवां इक्कीसवां कार्बन है यही क्या है हमारा एसेटाइल ग्रुप को भी बना रहा है क्योंकि इस कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड ओ देखने को मिल रहा है। तीसरे नंबर के कार्बन पे यहाँ पर हमको कीटो ग्रुप देखने को मिल रहा है, ठीक है। और ये जो इक्कीस उन्नीसवें और अट्ठारहवें नंबर के कार्बन हैं या मिथाइल ग्रुप्स हैं, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, एंगुलर मिथाइल ग्रुप्स जो है इनको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो ये है progesterone का स्ट्रक्चर। आइए, progesterone जो है ज़्यादातर जो स्टेरॉइडल ड्रग्स होती है उनकी तरह ही ये भी क्या है, एक लाइपोफिलिक कंपाउंड है, क्योंकि यहाँ पर पोलर ग्रुप्स की कमी है, इसीलिए अगर इसकी पोलरिटी आपको बढ़ानी हो, अगर आप यहाँ पे पोलर ग्रुप्स बढ़ाएंगे तो इसकी लाइपोफिलिसिटी क्या हो जाएगी, अपने आप कम होने लगेगी और ये हाइड्रोफिलिक बनने लगेगा, ठीक है। और दूसरी चीज़, क्योंकि लाइपोफिलिसिटी इसकी जो है वो एक लाइपोफिलिक कंपाउंड है, ये हाई लाइपोफिलिक कंपाउंड है, इसलिए इसकी लो बायोबिलिटी होती है जब हम इसको ओरल एडमिनिस्ट्रेशन इसका करने की कोशिश करते हैं। ओरली इसको आप देंगे तो इसकी बायोबिलिटी क्या होगी, कम होगी। आइए फटाफट इसका SAR देख लेते हैं। इसके स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप को जब हम देखते हैं progesterone या progestins की, तो हमें एक बड़ी खास बात देखने को मिलती है कि यहाँ पर स्टेरॉइडल न्यूक्लियस का होना बहुत ज़रूरी है, जैसा कि आपके सामने दिख रहा है A B C and D ring वाला, जहाँ पर जो है हमारा 18 और 19वां कार्बन भी जो है रहता है। दिस इज़ 18, सॉरी गलती हो गई लिखने में, एंड दिस इज़ 19th carbon, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर प्रेजेंट हैं जनरली ज़्यादातर कंपाउंड्स में देखने को मिलते हैं। तो मेन चीज़ें क्या है, मेन चीज़ें हमें जो देखने को मिल रही हैं वो ये दिख रही है सत्रहवें नंबर पे जो हमारे ग्रुप्स लगे हुए हैं। सत्रहवें नंबर पे एसिटाइल ग्रुप लगा होता है इन द केस ऑफ हमारा progesterone. कुछ कंपाउंड्स में यहाँ पे हाइड्रोक्सी ग्रुप भी होते हैं और ये दोनों मिल करके क्या करते हैं, इन एक्टिविटी को इंक्रीज़ करने में मदद करते हैं या एसेंशियल है फॉर द एक्टिविटी. दूसरा जो हमारा वाई ग्रुप हम लिख रहे हैं, यानी कि इसी कार्बन के ऊपर जो हाइड्रोजन है उसको अगर हम लोग रिप्लेस करते हैं किसी ethylene, di ethylene, ethyl group के साथ, तो अल्फा कॉन्फ़िगरेशन में जब हम इसे लगाते हैं यहाँ पर, तो क्या होता है कि ये ओरल बायोबिलिटी बढ़ती है क्योंकि पोलैरिटी ऑफ द ड्रग जो है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट, कुछ कंपाउंड्स में एक दो कंपाउंड्स ऐसे भी हैं जहाँ पर OH ग्रुप भी लगाया जा सकता है। अगली चीज़ जो है वो रिंग बी में है। रिंग बी में अगर हम अनसेचुरेशन लेकर के आते हैं, जबकि progesterone में यहाँ पर अनसेचुरेशन नहीं होता, लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे अनसेचुरेशन लेकर के आते हैं तो एक्टिविटी क्या होती है, इंक्रीज होती है।
या छठवें नंबर के इस या इस सातवें नंबर के जो कार्बन्स हैं इन पे जो हाइड्रोजन लगे हैं उनको अगर हम लोग रिप्लेस करते हैं हैलोजन्स के साथ या मिथाइल ग्रुप के साथ तो भी एक्टिविटी क्या हो जाती है, इंक्रीज होती है, जैसा कि अभी हम आगे एग्जाम्पल्स में देखेंगे। पोजीशन नंबर तीन जो है यहाँ पर, यहाँ पर कीटो ग्रुप का होना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर कंपाउंड्स में progesterone के साथ भी progesterone में भी यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ है और बाकी कंपाउंड्स में भी हमको यहाँ पे देखने को मिलता है कीटो ग्रुप। और अगर ये इसको हटाते हैं तो एक्टिविटी पे कुछ इफेक्ट कम पड़ता है, बहुत ही कम इफेक्ट पड़ता है, लेकिन but it is essential for the activity. चौथे नंबर और पाँचवें नंबर के बीच में जो डबल बॉन्ड दिख रहा है, it is also generally found in many of the compounds. So you आप कह सकते हैं कि ये भी क्या है, एक इंपॉर्टेंट uh, चीज़ है। कुछ और सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं, जैसे कि अठारहवें नंबर के कार्बन के ऊपर कुछ सब्स्टिट्यूशन किया जा सकता है और रिंग सी के ऊपर भी कुछ सब्स्टिट्यूशन जो है वो किया जा सकता है, जो कि आगे हम लोग एग्जाम्पल्स में देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट बातों की जो कि रिंग ए में है। रिंग ए में आप देखिए यहाँ पर तीसरे नंबर पे कीटो ग्रुप और चौथे नंबर पे डबल बॉन्ड का होना ज़रूरी है, जैसा कि हमको progesterone में देखने को मिल रहा है, जैसा कि हमको इथली इथीस्टेरॉन में भी देखने को मिल रहा है और, और कई सारी ड्रग्स में हमको देखने को मिलेगा। यहाँ पे नहीं है, बाकी ज़्यादातर ड्रग्स में हमको ये चीज़ देखने को मिल रही है। लेकिन जो डबल बॉन्ड है वो भी हमको यहाँ पर भी डिसोस्टेरॉल में भी देखने को मिल रहा है। कुछ कंपाउंड्स ऐसे भी होते हैं जिसमें तीस तीन कीटो ग्रुप नहीं होता, फिर भी वो प्रोजेस्टिन एक्टिविटी शो करते हैं, जैसे कि आपके सामने डेसो डेसोजेस्टेरॉल की आपके सामने एग्जाम्पल है। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कीटो ग्रुप जो है वो नहीं लगा हुआ है, लेकिन जब हम इस कीटो ग्रुप को हटाते हैं तो हमें कई चीज़ों को और ध्यान देना है। जैसे मैंने कहा था ग्रिप सॉरी रिंग सी में भी हम लोग बदलाव कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सी एच टू ग्रुप लगा हुआ है डबल बॉन्ड के साथ, और यहाँ पे हमको इथाइलिन ग्रुप भी जो है वो लगाना पड़ता है ताकि जो है एक्टिविटी जो है वो मिले। तो ये चीज़ है कि अगर आप इस कीटो ग्रुप को हटाएंगे तो ये काम आपको करना पड़ेगा ताकि एक्टिविटी जो है वो ग्रुप की आए। नेक्स्ट, जो नेचुरल प्रोजेस्टेरॉन्स होते हैं उनकी बायोबिलिटी कम होती है, जैसा कि अभी हमने कहा। लेकिन अगर हम लोग वहाँ पे ethylene group, diethyl group, ethyl group जैसे जो है ग्रुप जो है पोजीशन नंबर सत्रह पे अल्फा कॉन्फ़िगरेशन में लगाते हैं, जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, देखिए ये डॉटेड लाइन है, मतलब अल्फा कॉन्फ़िगरेशन है, मतलब कि इस प्लेन के, इस ड्रग के प्लेन के बिलो बिलो ग्रुप लगाया गया है, ठीक है। तो ये ग्रुप लगाने से क्या होती है कि एक्टिविटी जो है वो इंक्रीज़ होती है, बायोबिलिटी जो है वो इंक्रीज़ होती है, ओरल एक्टिविटी जो है वो इंक्रीज़ होती है। जैसे कि आपके सामने इथीस्टेरोन का जो है एग्जाम्पल आपके सामने, जिसको हम सेल्फ सेवनटीन बीटा बीटा पोजीशन पे यहाँ पे देखिए हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। और सत्रह सत्रहवें नंबर पे ही जो अल्फा पोजीशन में इथाइलिन जो है वो लगा हुआ है, progesterone इसको हम बोल सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सत्रहवें नंबर पे जो अभी आपने इथाइलिन या ये सब जो ग्रुप लगाए, अगर इसकी जगह पे हम लोग एसीटेट ग्रुप लगाते हैं तो भी हमें जो है पोटेंट कंपाउंड प्राप्त होते हैं, जैसे कि मैं मेगेस्टेरॉल एसीटेट है हमारा, मेड्रॉक्सी progesterone एसीटेट है, जैसे कि आपके सामने एग्जांपल्स में सामने से दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि अभी हमने यहाँ पर क्या लगा हुआ है, एसीटेट ग्रुप लगा रखा है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है, सेवनटीन कार्बन के ऊपर। तो, तो भी हमें पोटेंट कंपाउंड जो है वो प्राप्त होते हैं, जिसकी अवेलेबिलिटी जो है, बायोबिलिटी जो है वो बढ़ी होती है और ओरली एक्टिव भी वो ड्रग्स होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> जो है, अगर हम ये इस रिंग बी की बात करें तो यहाँ पे अगर हम लोग छठवें या सातवें कार्बन पे कोई मिथाइल ग्रुप लगाते हैं या क्या नाम है हेलोजन ग्रुप लगाते हैं तो भी एक्टिविटी इंक्रीज होती है। जैसे कि मेजेस्ट्रॉल में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है और मेडॉक्सी progesterone जो है वहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मिथाइल ग्रुप जो है वो लगा हुआ है। इसके साथ ही साथ अगर जो पोजीशन नंबर छः और सात है, अगर यहाँ पर हम लोग एक कोई अनसेचुरेशन लेके आते हैं, डबल बॉन्ड लगाते हैं, या रिंग सी में भी अगर डबल बॉन्ड हम यूज़ करते हैं, अनसेचुरेशन लाते हैं, तो भी हमें पोटेंट कंपाउंड मिलते हैं। जैसे कि इन दोनों ड्रग का एग्जांपल आप ले सकते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, सॉरी इन दोनों का नहीं, इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा है डबल बॉन्ड देखने को मिल रहा है, जबकि in the case of methoxy ये नहीं है। इसको आप यहाँ से हटा सकते हैं, सॉरी ये ऊपर दिखना था मुझे। ये दोनों ड्रग का एग्जाम्पल यहाँ पे है इस वाले में, और यहाँ पे क्या है मेजेस्ट्रॉल का एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, जहाँ पे आपको ये अनसेचुरेशन देखने को मिल रहा है। आगे की बात करें तो रिंग सी जो है हमारी, अगर रिंग सी के ऊपर भी हम कुछ सब्स्टिट्यूशन करना चाहते हैं, जैसे कि इलेवन पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप लेकर के आए, तो भी जो है मेटाबॉलिक रिडक्शन इस ग्रुप का बचता है, सॉरी इस कंपाउंड का बचता है, और ऐसा कुछ रिसर्चेज में दिखा है कि जो है पोटेंसी जो है वो कुछ इंक्रीज हो जाती है। अगर जो है जो दसवें नंबर पे है और जो उन्नीसवें नंबर का जो हमारा कार्बन है, दसवें पोजीशन पे उन्नीसवें नंबर का कार्बन, अगर इसका इन्वर्जन करते हैं, अभी तक हम लोगों ने कहा था कि यहाँ पर जो उन्नीसवें नंबर का कार्बन होता है, जो मिथाइल ग्रुप होता है, ये किस पोजीशन में होता है, ये बीटा कन्फिगरेशन में होता है। जनरली हमने ज़्यादातर जगहों पे देखा है, अभी इसके पिछले वीडियोज़ में भी हमने बात की थी। अगर इसको हम लोग अल्फा पोजीशन में कन्वर्ट कर दें, देखिए ये अल्फा यहाँ पे हो गया, डॉटेड लाइन से लिखा हुआ है, तो एक अलग एक कंपाउंड प्रोडक्ट होता है जिसको हम कहते हैं रेट्रो progesterone. रेट्रो progesterone जो है वो एक्टिव होता है progesterone से ज़्यादा पेरेंटली भी और ओरली भी, ठीक है। और इसी रेट्रो रेट्रो progesterone में अगर हम लोग अनसेचुरेशन लेके आते हैं, जिसकी बात अभी हम लोगों ने की थी, यहाँ पर भी मिथाइल ग्रुप जो है वो हमारा क्या है, अल्फा पोजीशन में है, अल्फा कन्फिग्रेशन में है, और यहाँ पर हमने क्या कर दिया, डबल बॉन्ड डाल दिया, तो भी जो है जो प्रोडक्ट होता है वो पेरेंटली तो होता ही है एक्टिव, बट ओरली और ज़्यादा एक्टिव हो जाता है then the हमारे रेट्रोप्रोजेस्टेरॉन से भी ज़्यादा, जिसका नाम होता है डिहाइड्रोजेस्टेरॉन। डिहाइड्रोजेस्टेरॉन आपके सामने है, जो कि रेट्रो से भी ज़्यादा, हमारा रेट्रोप्रोजेस्टेरॉन से ज़्यादा ओरली एक्टिव होगा। नेक्स्ट, अगर हम लोग जो ये <clears throat> नाइनटीन्थ कार्बन पे नाइनटीन नंबर पे जो हम लोग मिथाइल ग्रुप की बात करते हैं, अगर इसको इसमें एक, एक जो ग्रुप है उसको हटा दें, इस ग्रुप को नाइनटीन्थ कार्बन के जो मिथाइल ग्रुप है उसको अगर हम लोग हटाते हैं या नाइनटीन कार्बन को अगर हम लोग हटाते हैं तब भी एक्टिविटी क्या हो जाती है, इंक्रीज होती है। और एक नई क्लास ऑफ progesterone या प्रोजेस्टिन निकलती है जिसको हम लोग नॉर progesterone के नाम से भी जानते हैं, जैसे कि नॉर इथी इथिंड्रोन, नॉर नाइनटीन नाइनटीन नॉर progesterone के सामने आपके सामने एग्जाम्पल्स हैं। ये progesterone का ही स्ट्रक्चर है, लगभग सेम, बिल्कुल कोई अंतर नहीं है। बस अंतर क्या है कि उन्नीसवें नंबर का कार्बन को यहाँ से क्या हटा दिया गया, और जब हम लोग इस हार इस, या इसको या इसको हटाते हैं तो वर्ड क्या यूज़ करते हैं, नॉर, जैसा कि हमने आपको नाम लिखते वक्त बताया था। तो इसको हम क्या कहेंगे, नाइनटीन्थ नॉर progesterone, ठीक। और इसी तरीके से नॉर इथिंड्रोन भी है, आपके सामने है, इथिंड्रोन का ही एग्जाम्पल है, बट यहाँ से सॉरी ये तो रहेगा यहाँ पे, एक यहाँ पर जो सी एच थ्री ग्रुप है वो यहाँ से क्या कर देंगे हम लोग, हटा देंगे, नाम क्या हो जाएगा, नॉर इथिंड्रोन। नेक्स्ट, अगर आप योग ये देखिए कि एक जो क्लोराइन क्लो, क्लोरीन या फिर जो है हम लोग कोई हेलोजन ग्रुप लगा सकते हैं या मिथाइल ग्रुप लगा सकते हैं। अगर एटीन्थ कार्बन के ऊपर, ये वाला जो कार्बन है एटीन कार्बन के ऊपर भी अगर हम सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो हमें ड्यूरेशन ऑफ एक्शन जो है हमारे कंपाउंड की बढ़ जाती है और एक्टिविटी तो बढ़ती है, जैसे कि लीवो नॉर्जेस्टेरॉल सॉरी जेस्ट्रिल, ये जो लीवो नॉर्जेस्ट्रेल है इसमें आप देख पा रहे हैं कि सब कुछ सेम है, बिल्कुल नॉर इसकी तरह ही, लेकिन यहाँ पर आप देख पाएंगे C H two C H three, यहाँ पर इस जो एटीन नंबर का हमारा कार्बन था उसके ऊपर हमने एक और मिथाइल ग्रुप लगाया है, जिससे क्या होता है ड्यूरेशन ऑफ एक्शन भी बढ़ता है और एक्टिविटी भी बढ़ जाती है। अब बात करते हैं Mechanism of Action की। तो Mechanism of Action जो है वो ओस्टियोजेंस या हमारे एंडोस्टेरोन्स जैसा ही है, इसमें कुछ बहुत अंतर नहीं है। प्रोजेस्ट जो हमारे progesterone हैं या जो progestins हैं बिल्कुल वैसे ही काम करते हैं, बस इनके रिसेप्टर्स अलग होते हैं। ये जो रिसेप्टर्स हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक, एक को हम बोलते हैं प्रोजेस्टिन रिसेप्टर अल्फा और दूसरे को बोलते हैं प्रोजेस्टिन रिसेप्टर बीटा। बहुत ज़्यादा इसमें भी अंतर नहीं है, थोड़ा सा स्ट्रक्चरल अंतर है। और ये जो है ये लोकेटेड कहाँ होते हैं, जेनाइटल ट्रैक में, फीमेल के जेनाइटल ट्रैक के ऊपर, ब्रेस्ट के ऊपर, सीएनएस के ऊपर और पिट्यूटरीज में ये रिसेप्टर्स पाए जाते हैं। ये ये ज़्यादातर जो progesterone होता है वो प्रोटीन बाउंड होता है, लेकिन करीब ग्यारह परसेंट जो फ्री हमारा progesterone होता है वही इन रिसेप्टर्स पे जाकर के क्या करता है, बाइंड करता है, और जो टारगेट सेल्स हैं उनके न्यूक्लियस के ऊपर जाकर के बाइंड करेगा और उनको टारगेट करेगा। नेक्स्ट, जो जैसे कि और ड्रग्स हमारी जो क्लास की थी सेक्स हार्मोन्स, बिल्कुल वैसे ही हमारा progesterone जो है वो अपने रिसेप्टर्स पे जाकर के बाइंड करेगा, जिसको हम progesterone रिसेप्टर्स बोलते हैं। बाइंड करने के बाद वहाँ पर डाइमराइजेशन होगा, उस डाइमराइजेशन की वजह से स्ट्रक्चरल चेंजेस होंगे और जो हमारा progesterone है वो इंटर करेगा सेल के न्यूक्लियस के अंदर, जहाँ पर उसको progesterone रिस्पॉन्स एलिमेंट्स मिलेंगे टारगेट जीन के ऊपर, और उस टारगेट जीन पे जब progesterone रिस्पॉन्सिबल एलिमेंट्स के साथ ये जुड़ेगा हमारा progesterone.
जब उस पर जुड़ेगा न्यूक्लियस में तो वहाँ पर वो क्या करेगा कि रेगुलेट करेगा ट्रांसक्रिप्शन को, और जिसकी वजह से को को एक्टिवेटर्स हैं वहाँ पे उन उनके साथ मिलकर के ट्रांसक्रिप्शन को क्या करेगा, रेगुलेट करेगा। इस रेगुलेशन की वजह से एमआरएनए का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन में क्या होता है, एमआरएनए का फॉर्मेशन होता है, और ये एमआरएनए जो है आगे चल करके स्पेसिफिक प्रोटीन्स का सिंथेसिस करवाएगा, और जिसकी वजह से जो progesterone के अपने इफेक्ट्स हैं वो क्या हो जाएंगे, सामने निकल करके आएंगे। बिल्कुल वैसा ही है इफेक्ट इसका जैसा कि ओजिस्ट्रोजेंस में था या फिर हमारे एंड्रोजेंस में था। नेक्स्ट थेरेपेटिक यूजेस की बात करें तो जब हम लोग एस्ट्रोजेंस का थेरेपेटिक यूज़ पढ़ रहे थे तब भी हमने आपसे कहा था कि इनके जो यूज़ होंगे उसमें जो है progesterone और ओस्ट्रोजेंस लगभग एक दोनों एक साथ मिल करके काम करते हैं। तो जो progesterone है वो ओस्ट्रोजेंस के साथ जब हम देते हैं तो वो कॉन्ट्रासेप्टिव्स के तरीके से यूज़ किया जा सकता है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स के तरीके से भी यूज़ किया जा सकता है। नेक्स्ट, कुछ महिलाओं में पोस्ट मीनोपॉजल सिम्टम्स बहुत ज़्यादा आते हैं, काफ़, काफ़ी डिस्टर्ब हो जाते हैं हार्मोनल चेंजेस होने की वजह से, तो उस कंडीशन में भी जो है जो है progesterone को ओस्ट्रोजेंस के साथ दिया जाता है for the post menopausal symptoms के ट्रीटमेंट के लिए। नेक्स्ट, अगर ये परसिस्टेंट एंड ओवरट्री ब्लीडिंग, यानी कि ब्लीडिंग जो है या मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो काफ़ी लंबी हो रही है, काफ़ी ज़्यादा ब्लीडिंग्स हो रही हैं, उस कंडीशंस में भी जो है कंट्रोल करने के लिए हम लोग progesterone और एस्ट्रोजेंस दोनों एक साथ मिला करके देते हैं। नेक्स्ट, कुछ महिलाओं में सेकेंडरी एमोनेरिया की कंडीशन आती है। सेकेंडरी एमोनेरिया क्या है? एमोनेरिया का मतलब होता है कि जो मीनो जो सॉरी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो इरेगुलर हो, या सेकेंडरी एमोनेरिया की बात करें तो एक बार स्टार्ट हो गई क्या नाम है मेंस्ट्रुअल साइकिल महिलाओं में होना और तीन महीने या उससे ज़्यादा समय तक वापस से हो नहीं रही है, रुकी हुई है, उस कंडीशन को हम कहते हैं सेकेंडरी एमोनेरिया। और इसका ट्रीटमेंट करने के लिए हम लोग progesterone और एस्ट्रोजेंस का प्रयोग करते हैं एक साथ मिलकर के। एंडोमेट्रियोसिस के केसेस को भी ठीक करने के लिए जो है progestins का प्रयोग किया जाता है। एंडोमेट्रियोसिस का मतलब हुआ कि यूटेरस के अंदर एक लाइनिंग बनाने वाले टिश्यूज़ होते हैं, खास टिश्यूज़ हैं। ये टिश्यूज़ अगर बाहर की तरफ ग्रोथ होने लगती हैं, इनकी बढ़ने लगती है, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं एंडोमेट्रियोसिस। और इसका ट्रीटमेंट करने के लिए भी जो है progesterone और एस्ट्रोजेंस का प्रयोग हम कर सकते हैं। नेक्स्ट, ब्रेस्ट और इंडोमेट्रियम के अंदर जो एडवांस कार्सिनोमाज हैं, कैंसर सेल्स हैं, उनको भी ट्रीटमेंट करने के लिए जो है वो progesterone वगैरह का प्रयोग किया जाता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जहाँ पे हमने progestins और उसमें भी progesterone का एग्जाम्पल लेते हुए उसका SAR, Mechanism of Action, उसका Introduction, उसका स्ट्रक्चर, उसके यूजेस को आसान तरीके से समझा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों में इसको आप फैलाइए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के वीडियो और मिलते रहें। और जिसका PDF है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।